LotusAyurveda_India में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे DRINKS फॉर UTI। इन ड्रिंक के सेवन करने से पेशाब में जलन और दर्द होने से आपको राहत मिलेगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको भी पेशाब करते समय जलन और दर्द होता है तो ये urinary tract infection UTI के शुरुआती लक्षण हो सकते हैं। आजकल महिलाओं में यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन की समस्या काफ़ी आम हो गई है और यह साबित हो चुका है कि पुरुषों की तुलना में महिलाओं को UTI की समस्या ज़्यादा रहती है। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन एक ऐसा इन्फेक्शन है जो किडनी, मूत्राशय, मूत्रमार्ग आदि जगहों पे सबसे ज़्यादा होता है। इसे आम भाषा में यूरिन इन्फेक्शन भी कहते हैं और इसका सबसे मुख्य कारण है कोलाई बैक्टीरिया। UTI के दौरान पेशाब करने पर तेज जलन और दर्द होता है। ऐसे में आपको अपने खान-पान और साफ सफाई का खास ध्यान रखना चाहिए। UTI होने पर लोग आमतौर पर दवाइयों का सेवन करते हैं। हालांकि आप दवाओं के साथ अपनी डाइट में कुछ खास चीज़ों का शामिल करके इन्फेक्शन से राहत पा सकते हैं। ऐसा खास जूस और DRINKS का सेवन करने से शरीर की इम्यूनिटी मजबूत होती है और संक्रमण फैलाने वाले बैक्टीरिया को खत्म करने में मदद मिलती है। तो आइए जानते हैं कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में आप अपनी डाइट में कौन सी ड्रिंक को शामिल कर सकते हैं जिससे प्राइवेट पार्ट में जलन और खुजली से राहत मिल सकती है। तो सबसे पहले मैं आपको यही बोलना चाहूँगा, जब भी आप यूरिन जाते हैं एक बार अच्छी तरह से पानी से साफ कर लें, और साफ करने मतलब है उसको एकदम सुखा भी लें। जब भी आप जाएं, जितनी बार भी जाएं, आपको यूरिन करते वक्त आपको साफ करना ज़रूरी है। आया जब भी आप, आप अपने हस्बैंड के साथ, अपनी वाइफ के साथ जो रिलेशन बनाते हैं उसके बाद भी सफाई करना ज़रूरी है। ऐसा नहीं है आपने इंटरकोर्स किया और इंटरकोर्स करने के बाद आप सो गए, सफाई ज़रूरी है, नहीं तो आपको भी UTI हो सकता है। आगे मैं आपको बता रहा हूँ, छह DRINKS बता रहा हूँ, UTI में पिए तो आपका जलन कम हो जाएगा। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन से राहत पाने का सबसे सरल तरीका है ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना। यूरिन इन्फेक्शन होने पर खूब पानी पिएं। ज़्यादा पानी पीने से शरीर में जमा विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद मिलती है। इससे मूत्रमार्ग में मौजूद बैक्टीरिया शरीर से बाहर फ्लश होते हैं और यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को जल्दी ठीक होने में मदद मिलती है।
तो सबसे पहला है ग्रीन टी। आमतौर पे वजन घटाने के लिए ग्रीन टी पीते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि यूरिन इन्फेक्शन होने पर भी ग्रीन टी का सेवन फ़ायदेमंद साबित हो सकता है? दरअसल ग्रीन टी में एंटी माइक्रोबियल गुण पाए जाते हैं जो इन्फेक्शन और जलन को कम करने में मदद कर सकते हैं। इसके साथ ही इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं जो यूरिन इन्फेक्शन में राहत देते हैं। Cranberry juice. Urinary tract infection में क्रैनबेरी जूस का सेवन फ़ायदेमंद होता है। इसमें एक ऐसा तत्व पाया जाता है जो मूत्रमार्ग में मौजूद बैक्टीरिया को खत्म करने में मदद करता है। क्रैनबेरी में एंटी बैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जिससे यूरिन इन्फेक्शन को कम करने में मदद मिलती है। आप चाहें तो क्रैनबेरी चाय का भी सेवन कर सकते हैं, इससे पेशाब में जलन और इन्फेक्शन से राहत मिलती है। अगला है खट्टे फलों का जूस। यूरिन इन्फेक्शन में विटामिन सी के सेवन की सलाह दी जाती है। दरअसल विटामिन सी का ज़्यादा सेवन करने से पेशाब में एसिड का लेवल बढ़ता है। इससे मूत्रमार्ग में मौजूद बैक्टीरिया को हटाने से मदद मिलती है। इसके अलावा विटामिन सी के सेवन से इम्यूनिटी बूस्ट होती है और यूरिन इन्फेक्शन में राहत मिलती है। यूरिन इन्फेक्शन होने पर आप विटामिन सी युक्त फलों जैसे संतरा, मौसमी के जूस का सेवन कर सकते हैं। अगला है पुदीने की चाय। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को दूर करने के लिए पुदीने की चाय का सेवन फायदेमंद होता है। दरअसल पुदीने में एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं जो इन्फेक्शन से राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं। इसके अलावा पुदीने में एंटीवायरल, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो मूत्र मार्ग में मौजूद बैक्टीरिया को खत्म करने में सहायक होते हैं। पुदीने की चाय का सेवन करने से शरीर में खराब बैक्टीरिया कम होते हैं, जिससे जलन और दर्द में राहत मिलता है। अगला है अनार का जूस। अनार का जूस भी यूरिन इन्फेक्शन की समस्या को दूर करने में फ़ायदेमंद माना जाता है। इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो बैक्टीरिया को मूत्रमार्ग से चिपकने नहीं देते हैं। इसके अलावा इसमें विटामिन सी की अधिक मात्रा होती है जिससे इम्यूनिटी मजबूत होती है और इन्फेक्शन को कम करने में मदद मिलती है। UTI होने पर आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। इसके अलावा अपनी डाइट में खट्टे फलों का जूस पिएं। अनार का जूस, क्रैनबेरी जूस और पुदीने की चाय भी शामिल करें। इससे पेशाब में जलन और दर्द की समस्या को राहत मिलेगी।
और यूरिन इन्फेक्शन को कम करने में मदद मिलेगी। मैं एक बात कहना चाहूँगा, महिलाओं के अंदर उनका यूरिन मात्र यूरिन का जो जगह है वो छोटा होता है, उनको इन्फेक्शन का डर ज़्यादा रहता है, इसलिए उनको विशेष ध्यान देना पड़ेगा अपने यूरिन की जगह को साफ़ करने के लिए। जबकि पुरुषों में इतना डर कम होता है, मतलब हंड्रेड परसेंट और फिफ्टी परसेंट का अंतर रहता है। तो महिलाएं अधिक ध्यान दें, पुरुष भी अपना ध्यान दें, और अगर कुछ UTI का प्रॉब्लम है तो ये हमारा आप जो मैंने उपाय आपको बताए हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि सारे उपाय आपको करने, सारे जूस एक साथ पीने, जो आप बना सकें, जो आप ला सकें, जो आपको अच्छा लगे वो आप यूज़ कर सकती हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो हम यही वीडियो ख़त्म करते हैं और आपसे हम इजाज़त मांगते हैं। हम कल फिर वापस एक नए वीडियो के साथ आपको मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।